बच्चे आए हैं हमारे घर में दो जो अल्टीमेटली दादी का एक सिंबल रहा है कि दादी को काले बच्चे पसंद नहीं है, काले लोग पसंद नहीं है, गोरे लोग पसंद हैं। तो दादी के सामने अभी बड़ी विडम्बना और वो कोशिश में है कि काले बच्चे को हटा दे और गोरे बच्चे को घर में परमानेंटली रख दे। जब बच्चा होता है तो उसके कुछ समय के बाद शहद चटाने की रस्म होती है, वो ये रस्म दिया कर दिया। जो गोरा बच्चा है एक्चुअली बिरला परिवार का बच्चा नहीं है, जो काला बच्चा है वो सुहानी का बच्चा है। और दादी कहती है कि अभी काले बच्चे को हम इस पीढ़ी में आने ही नहीं देंगे, चाहे कुछ। मैं यही कहना चाहूँगी कि तीन साल से वैसे तो हमारे फैंस ने बहुत प्यार दिया है, हमें बहुत सराहा है भी है, और आप लोगों की टीआरपी से हम लोगों को हिम्मत मिलती है। तो सबसे पहले मैं उसके लिए आपको शुक्रिया करना चाहूँगी और हमारे सब को आर्टिस्ट और हमारे प्रोड्यूसर्स सबने बहुत मेहनत की है, हमारी टेक्निकल टीम ने भी बहुत मेहनत की है। तो अब जैसा कि आप जानते हैं कि कुछ समय बाद शो बंद होने वाला है, तो उनका एंड मुद्दा जो है वो यही है कि जिस तरह से हमारी स्टोरी शुरू हुई थी कि दादी और सुहानी में आखिर क्या कॉम्प्लेक्शन है, तो वो कॉम्प्लेक्शन यही है कि दादी को गोरे और सुंदर लोग पसंद हैं, दादी बाहरी सुंदरता को ज़्यादा अहमियत देती है बजाय कि काले लोगों के। तो वही मुद्दा यहाँ एंड में भी रखा है और उसी स्टोरी को लेके हम लोग फाइंड अप करेंगे। मैसेज हम ये दे रहे हैं कि देखिए, हम एंटरटेनमेंट की दुनिया से जुड़े हुए हैं, तो डेली सोप की स्टोरी जो भी बनती है, बिगड़ती है, उसमें आप पर्सनली ना जुड़ें। हम सब लोग आपके साथ थे, साथ हैं और आप लोग हमारे साथ हमेशा से जुड़े रहे हैं। ये हम लोग का एक्ट है और हमेशा इसे सराहें एज ए एक्टर, क्योंकि हर आदमी, हर एक्टर, हर टेक्नीशियन अपनी अपनी जगह हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करता है और हम भी वही दे रहे हैं। तो हमने भी वही दिया है और आई होप कि आप लोगों की जैसे व्यूअरशिप रही है हमेशा से, आगे भी ऐसी रही। तो हो सकता है कि चैनल कभी ये सोचे कि हम दूसरा भाग बनाने जा रहे हैं, हम कह नहीं सकते क्योंकि हमारे शो की पॉपुलैरिटी बहुत अच्छी है, जबकि ये साढ़े छः बजे का टाइम स्लॉट पे था। और इस बात का हमें बहुत गर्व है कि हमारी टीम ने बहुत मेहनत की, बस उसमें थोड़ा सा हमें चैनल का सपोर्ट भी और मिलता तो शायद सोने पे सुहागा हो जाता। पर कोई बात नहीं, जो मिला है बहुत अच्छा मिला है। And I will say thanks to everybody, to you.